तो फ्रेंज वेल्कम तो आच चैनल जिसका नाम है प्रोफवेट ट्रेडर्स तो दोस्तो वीग खतम हो गया है बट मेरे भाई बिलकुल अच्छी नहीं है अगर तुम बेटकोइन का यह चार्ट देखते हो ना तो हम लोग उने बहुत बुरा और बहुत गंदा क्लोज दिया अब यहां पर मैं ऐसा मजब नहीं बोलूगा के हम लोग बहुत बुलिश है लेकिन यार देखो यहां अभी थोड़ा ध्यान हमें देना पड़ेगा तो के यह दोनों को हाइड करू ना फिलाल भाई तू बंदो ओके तो अगर तुम देखोगे तो यह दो जो मोविंग अगर ऐसा नहीं होता है तो यहां तुम अपने ट्रेडवेट सब्सक्राइब यह रीटेस्ट करेंगा फॉर इसा नहीं करेंगा तो अगर तुम लोग उने बिट्कोइन में ट्रेड लिया था तो तुमको ऐसा वो ब्रेक इवन पर फ्लोज करने का मौका मिलेगा बट ज़ा क्यों बट्चस तक क्यों आएगा वो समझो अगर तुम यह देखते हो ना हमारा RSI प्राइज अगर यहां आता है बट RSI साइडवेज ही जाता है तो यह हो जाएगा बुलिश डाइवर्जेंस और वो बिट्को वापस उपर की तरफ ले जाएगा ओके तो लॉंग टर्म इ देख सकते हो कि यहां ब्रेक एवन पर अपने प्रॉफिट्स ले लो यह ब्रेक इवन पर क्लोज करो और वेट करो वापस यह वाइट लाइन को टॉच करें नहीं तो यह हमारे रिजिस्टेंस को ब्रेक करें ओके तो तो मैं सोचोगे कि यारभाई अगर इतना पुरा ख्ल लोकल करंसी चाहिए वो कैसे मिलेगी राइट अब मैं बैंक से ट्रांसवर करना शुरू करूं तो भाईया बैंक अलग चार्ज मारता है सोचीजे है टाइम वेस्ट होता है वहां आता है बिटकोईन तुमने उस कंटरी में बिटकोईन खरीदा था वो तुमने एक सेकिंड में दूसरी जगा भेजा वहां तुमने एंकैश किया बात खतब ओके यहां बिटकोईन आता है तुम देखो एक्चुल में जो बैंक वाले पैसा ट्रांसवर करते न वो तुमें अलग से फीस मारेंगे टाइम लेंगे तीन जार दिन में तुमारे पैसे का क्या करेंगे पार तुम दूसरा चार्ट देखते हो तो यह वापिस लिटेस्ट किया है और यहां से इंद भापिस बीटकोईन जाएगा गूद एनफ ऑक एक और अगर मैं तुम लोगों को चार्ट दिखा हूं तो वो भी IMP मैंने अभी देखा है तो मेरे भाई अगर तुम यह वाला चार्ट देखते हैं तो यह मैं मुविंग अप्रोच को थोड़ी दर के लिए बंद करता हूं तुम को सोचने की ज़रत नहीं है तुम DCA चलते रहने हैं उसके इलावा अगर तुम देखते हो तो स्टॉक मार्केट जो है वो रेड में शुरू हुई है लेकिन काफी कम नीचे है तो मुझे लगता है यार यह अट दी अफ दे भूम जाएगा और वापस ग्रीन में ही मंड तो 2.5 ट्रिलियन डॉलर्स दो परसंट के करीब मार्केट नीचे है डॉमिनेंस अभी भी अच्छा एथीरियम तो भहिया बहुत स्ट्रॉंग है और मैं तुम्हें वही कह रहा हूँ एथीरियम को देख के ही मुझे लग रहा है कि बिटकोई भी ऊपर जाएगा पर रिस्क लुना बर बड़ी बन रही है उनका अपना प्र औक यही उसके इलावा वो लगातार बिटकोईन बाए कर रहे हैं कर रहे हैं के मैं शूर 약 5 million dollars के bitcoin buy कर देली तुम खुद समझदार हो तुम्हें खुद समझ में आ रहा है कि fundamentals कहां जा रहे है और प्राइज उसको definitely follow करेगा तो बिलकुल tension में उसके इलावा market जो है वो थोड़ी बुरी ही है और अगेन वो bitcoin की वज़े से थोड़े से coins है जो in fact green में है ये 5.6 परसेंट डॉज धाई परसेंट और मेरे भाई ये आदमी रुकने वाला नहीं है ये डॉज को एक डॉलर तक लेके जाएगा और वो definitely होने वाला है ओके डॉज के इलावा बाकि अगर हम लोग देखते तो लियो टोकन जिलिका जिलिका मैंने अभी आपको शाथ पिछले वीडियो में बोला भी था कि प्रॉफिट्स लो तुमको वापस मौका मिलेगा और मेरे भाई देखो 20 cents पे अगर तुमने बेचा था तो आज वापस एक perfect buying opportunity है और तुमारा जिलिका almost double हो जाएगा almost double so crypto में ये एक चीज तुमें हमेशा समझनी है alt coins में उनके all time highest पे profits लो हो सकता है कि तुमें top भी तुम बेचो हो सकता है कि यार वो एक अच्छी opportunity थी जो miss हो जाए लेकिन वो अच्छी opportunity miss होना बहुत rare है ओके solana में मेरे साथ हुआ लेकिन वो वापस उसी price पे मुझे आकर मिला right so same अभी तो को तुमें profits लेकिन at the end of the day तुमें profits अपने book किये so that is more important उसके इलावा अगर तुम देखो तो यार XRP के उपर भी NFTs आ रहे है वो भी Michael Jordan के इसलिए मैं तुमें कहता हूं XRP, Cardano और Dodge यह तीनों टोकन्स ना यह कभी भी pump हो सकते है और मेरे भाई जब यह pump होंगे ना तो इतने solid pump होंगे कि 10x तो कहीं भी नहीं गया 10x okay so worth है यह projects hold करने के लिए okay कि ज्यादा टेंशन मत लेना आइनो बहुत बुरा close हुआ है बट उससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ता क्योंकि fundamentals बहुत strong है और कहीं अगर हम लोगों ने यह घुमा दिया ट्रेंड और यह वापिस stock market जो है वो green में चली गई मेरे भाई कोई भी सवाल रहे तो बिंदास कॉमेंट करो कोई भी टोकन है जिसका analysis तुम्हें चाहिए तो बिंदास पताओ यार हम हमेशा है यहां तुमाई सेवा के लिए तो चलिए मेरे दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो पस्तुन आई है तो लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो तुमसे काल मुलाकात होगी थेंक्यू सो मच